तो आज फिर से हम कलर से रिलेटेड वीडियो लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग का बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल कि Ash colour किस तरह से करना है, ऐश जो कि व्हाइट कलर या फिर आप लोग ऐश टाइप में थोड़ा सा व्हाइट वाला चाहिए वो वाला कलर। तो बहुत लोग बहुत बार मुझे क्वेश्चन किए कि सर Ash colour के लिए ट्यूब बता दीजिए, Ash colour किस तरह से करना है, Ash colour के ऊपर एक वीडियो बनाइए। तो चलिए आज इस वीडियो में आप लोग का जो Ash colour का डाउट है पूरी तरीके से हम क्लियर करेंगे। आप लोग को लाइफ में कभी भी Ash colour हो चाहे कोई भी कलर डिपॉजिट करना हो, आप लोग को कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो Ash colour के लिए सबसे पहले आप लोग को अंडरकोट अचीव करना है। आपका अंडरकोट क्या है उसके बाद ही आप लोग एक अच्छा सा Ash colour या फिर अगर कोई दूसरा ग्लोबल कलर शूट करना चाहो, कोई दूसरा ग्लोबल कलर आप लोग डिपॉजिट करना चाहो तो वो भी आप लोग अचीव कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले अंडरकोट पता रहना जरूरी है। अंडरकोट जैसे कि जो लिफ्टिंग करते हैं ब्लॉन्डर से, प्री लाइटनिंग से जो हम लोग लिफ्टिंग करते हैं, वो लिफ्टिंग कितना चाहिए, लिफ्टिंग कितना होना चाहिए, वो आप लोग को अगर पता चल गया तो आप लोग बहुत ही आसानी से और अच्छी तरीके से Ash colour हो चाहे कोई भी कलर जैसे कि मैं बता रहा हूं वो आप लोग कर सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से अचीव। लेकिन उसके पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि दोस्तों काफी ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है और हमेशा की तरह नॉलेजेबल वीडियो रहता है और हमेशा की तरह आप लोग प्यार दिखाते हो तो लाइक भी उतना करना और कमेंट्स करके बताना कि आप लोग के वीडियो में कितना ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो समझा। और Ash colour आप लोग जरूर प्रैक्टिकल करना, जो मैं आज बताने वाला हूं उसी तरह से आप लोग को प्रैक्टिकल करना है। और काफी ट्यूब्स के नाम भी मैं आप लोग को पूरा शो करूंगा, पूरी अच्छी तरीके से बताऊंगा कि कौन कौन सा ट्यूब आप लोग Ash colour के लिए यूज कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहना क्योंकि काफी ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो, अगर ये वीडियो आप लोग को छूट गया तो Ash colour का जो डाउट है वो हमेशा आप लोग का बना रहेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, हमारे व्हाइट बोर्ड पर जाते हैं, लेकिन पहले लाइक जरूरी है, लाइक कर लिए, थैंक यू सो मच, आप लोग ने लाइक कर लिया होगा मुझे पता है। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और फटाफट हम करते हैं हमारा Ash colour. तो स्टार्ट करते हैं हमारा Ash colour करने का पूरा प्रोसीजर step by step. तो दोस्तों लास्ट तक वीडियो को देखना, तभी आप लोग पूरा डिटेल में समझ पाओगे। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, मेंशन किया है मैंने Ash colour कैसे करें। तो बहुत लोग का जो डाउट था आज पूरा वीडियो में क्लियर होएगा। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहना, बीच में स्किप मत करना, बाद में बोलना मत कौन सा कलर यूज करना है, कौन सा ट्यूब यूज करना है, कैसे करना है, वो सब मैं नहीं सुनूंगा। पूरा डिटेल में देखो और अच्छी तरीके से समझो। इतना नॉलेजेबल वीडियो ला रहा हूं मेहनत करके, तो आप लोग भी अपना प्यार दिखाओ। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और हाँ लाइक कर देना, क्योंकि हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा वीडियो। तो चलिए सबसे पहला पॉइंट है हमारा ब्लॉन्ड। तो यहाँ पर देख सकते हो कि हम लोग ब्लॉन्ड करना है हेयर्स को, प्रीलाइट करना है हेयर्स को एट टू लेकर नाइन लेवल तक। तो एट टू लेकर नाइन लेवल, अभी आगे देखिए अभी और लिफ्टिंग करना है। एट टू नाइन में आप लोग का Ash colour नहीं आएगा, आप लोग पूरा अच्छी तरीके से पहले सुन लीजिए।
एट टू नाइन लेवल तक आप लोग को हेयर्स को लिफ्ट करना है और आप लोग को यूज करना है ट्वेंटी वॉल्यूम और ये थर्टी वॉल्यूम। अब आप लोग का डाउट होगा कि ये दोनों वॉल्यूम क्यों दिया हुआ है, तो हेयर्स के अकॉर्डिंग अगर हेयर्स पतले हैं, अगर पतले हेयर्स हैं तो पतले हेयर्स पर आप लोग को यूज करना है ट्वेंटी वॉल्यूम, और अगर थिक हेयर हैं, काफी ज्यादा मोटे हेयर हैं, तो मोटे हेयर पे आप लोग को यूज करना है थर्टी वॉल्यूम। हेयर्स के अकॉर्डिंग हेयर चेक करना है, उसके बाद आप लोग को उसी हिसाब से वॉल्यूम यानी कि एक्टिवेटर, जो कि आप लोग को पता है कि जो हम लोग ब्लॉन्डर में यूज करते हैं हमारा वॉल्यूम, हमारा डेवलपर, तो आप लोग कंफ्यूज मत होना वॉल्यूम क्या होता है। ट्वेंटी वॉल्यूम का डेवलपर, थर्टी वॉल्यूम का डेवलपर, पतले बालों पर ट्वेंटी वॉल्यूम और थिक और मोटे बालों पर थर्टी वॉल्यूम। हेयर के अकॉर्डिंग आप लोग को डेवलपर यूज करना है। अब इसके बाद में जब हमें एट टू लेकर नाइन लेवल तक लिफ्टिंग मिल जाए, एक ही बार में अगर लिफ्ट कर दोगे तो हेयर ड्राई हो जाएगा, इसीलिए आप लोग को बता रहा हूँ कि आगे वीडियो में देखिए समझ में आएगा। एट टू नाइन लेवल तक आप लोग का जो अंडर कोट आने के बाद में फिर आप लोगों को आना है सेकंड वाले पॉइंट पे। सेकंड वाले पॉइंट पे यहाँ पर देख सकते हो गुड बाय येलो शैम्पू। यहाँ पर आप लोग को शॉर्सकॉफ का या फिर कोई और चीज का पर्पल शैम्पू जो आता है कोई और ब्रांड का, वो भी यूज कर सकते हो, कोई जरूरी नहीं कि आप लोग शॉर्सकॉफ का यूज करो, बट मैंने यहाँ पर आप लोग को एग्जाम्पल के लिए बताया है गुड बाय का पर्पल शैम्पू जो आता है, गुड बाय येलो शैम्पू। आप लोग को जो कोट येलो आएगा वो येलो टोन को पूरी तरीके से कट कर देगा, तो उसे आप लोग को बालों में रखना है चार से छह मिनट तक, दस मिनट तक रखोगे तो भी चलेगा, लेकिन एक मिनिमम आप लोग को टाइमिंग बताऊं, चार से लेकर छह मिनट तक आप लोग को पर्पल शैम्पू से अच्छी तरीके से मसाज करके स्कैल्प पर और उसे छोड़ देना है और वेट करना है। जब आप लोग का चार से छह मिनट या फिर टेन, टेन मिनट्स भी होगा तो भी चलेगा, दस मिनट भी आप लोग का हो जाएगा तो भी चलेगा। तो दस मिनट बाद फिर आप लोग को करना है उसे अच्छी तरीके से रिंस, शैम्पू को अच्छी तरीके से निकाल देने के बाद में फिर थर्ड वाला पॉइंट है आप लोग का कि blonder plus twenty volume plus shampoo. जी हाँ दोस्तों, आप लोग को टेन लेवल तक लिफ्ट करना है हेयर्स को, उसके बाद ही आप लोग हेयर डिपॉजिट करोगे, जो आप लोग का Ash colour है तो ही आप लोग का कलर आएगा। इसीलिए टेन लेवल अगर आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर टेन लेवल ले लोगे ना, फोर्टी वॉल्यूम यूज करके या फिर थर्टी वॉल्यूम को ज्यादा टाइम रख करके, अगर आप लोग ने इसलिए टेन वॉल्यूम यहीं पर यूज कर लिए ना, तो आप लोग का हेयर क्या होएगा, ड्राई हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग को एट टू नाइन लेवल आने के बाद में वॉश कर देना है। वॉश कैसे करना है, गुड बाय येलो शैम्पू से, पर्पल शैम्पू से, देन उसके बाद में फिर से आप लोग को वॉश हो जाए अच्छी तरीके से, तो हल्का सा ड्राई करने के बाद में आप लोग को ब्लॉन्डर लेना है और ब्लॉन्डर में ट्वेंटी वॉल्यूम ही मिक्स करना है। यहाँ पर आप लोग को कंपलसरी थिक हेयर हो चाहे पतले हेयर हो, ट्वेंटी वॉल्यूम में शैम्पू मिक्स करके और फिर से एप्लीकेशन करना है और देन आप लोग को उसे रखना है पंद्रह से बीस मिनट तक रखना है। टेन लेवल जब तक लिफ्ट ना हो जाए तब तक आप लोग को वेट करना है। जब आप लोग के हेयर्स का टेन लेवल तक लिफ्टिंग आ जाए, टेन लेवल का अंडरकोट आ जाए हमारे हेयर्स में, तब आप लोग को करना है डिजायर शेड डिपॉजिट। जो डिजायर कलर है आप लोग का, जो डिजायर शेड है आप लोग का, वो आप लोग को डिपॉजिट करना है ट्वेंटी वॉल्यूम से। ट्वेंटी वॉल्यूम के डेवलपर से आप लोग को यूज करना है, क्योंकि जब भी आप लोगों को कलर डिपॉजिट करना हो प्री लाइटनिंग वाले हेयर्स पर ट्वेंटी वॉल्यूम से यूज करना, कभी थर्टी वॉल्यूम से यूज नहीं करना। तो थर्टी वॉल्यूम से यूज करने के लिए आप लोग को वर्जिन हेयर रहेंगे तो उस पर डायरेक्टली आप 30 वॉल्यूम यूज कर सकते हो, वो भी विदाउट प्रीलाइट वाले हेयर्स को। बट अगर प्रीलाइट किए हो तो डिपॉजिट करने के लिए हमेशा 20 वॉल्यूम ही यूज करना है। तो 20 वॉल्यूम यूज करेंगे डेवलपर। और आप लोग इसमें कोई भी चॉकलेट कलर अगर यूज करना है तो चॉकलेट कलर यूज करिए 20 वॉल्यूम में, या फिर Ash colour यूज करना है तो Ash colour यूज करिए। तो हमारा जो टॉपिक है वो Ash colour के ऊपर है, तो हम Ash colour यूज करेंगे। और Ash colour आप लोग कौन कौन सा यूज कर सकते हैं, कौन कौन से ब्रांड में कि अच्छा सा Ash colour आए, वो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो लॉरियल। तो सबसे पहले तो आप लोग का नाम आता है लॉरियल पे। तो लॉरियल में आप लोग यूज कर सकते हो 12.1, जो 12.11 आता था अब वो हो गया है 12.1। तो 12.1 एक यूज कर सकते हो, एक यूज कर सकते हो 9.11, वो भी काफी अच्छा आता है। लेकिन 10 लेवल लिफ्ट हुआ रहेगा तो ही आप लोग का Ash colour अच्छी तरीके से आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो 9.11, उसके बाद में 7.11, ये भी आप लोग यूज करोगे तो अच्छा सा एक Ash colour मिल जाएगा। तो ये तो हो गई लॉरियल की बात। अब आते हैं यहाँ पर स्ट्रिक्स। बहुत लोग स्ट्रिक्स का ब्रांड यूज करते हैं, तो स्ट्रिक्स के लिए आप लोग यूज कर सकते हो 9.1। यहाँ पे देख सकते हैं 9.1 जो आता है वेरी ऐश जो ब्लॉन्ड आता है वो आप यूज कर सकते हो, बहुत ही अच्छा सा लुक देगा। और then इसके बाद में 6.1 भी यूज कर सकते हो, ये स्ट्रिक्स के इसमें आ गया। अब आते हैं हम दूसरा वाला ब्रांड जो हमारा है वेला। वेला जो कि आप लोग को पता है कि काफी अच्छा ब्रांड है, और जहां पर यहाँ पॉइंट लगे हुए हैं वहां पर यहाँ स्ट्रोक लगते हैं। तो ये बात ध्यान में रखना, नाइन स्ट्रोक डबल वन, इसे हम स्ट्रोक बोलते हैं। जो स्ट्रोक देख रहे हो ना, ये ये है स्ट्रोक। तो यहाँ पर जैसे लॉरियल और स्ट्रिक्स में पॉइंट्स लगते हैं, वैसे यहाँ पर लगते हैं स्ट्रोक्स। तो nine stroke double one, twelve stroke double one. तो यहाँ पर वेला का आप लोग ये दो ट्यूब यूज कर सकते हो। ये दोनों मिक्स करके नहीं यूज करना है, ये दोनों सिंगल सिंगल बता रहा हूँ। यहाँ पर भी मैंने सिंगल सिंगल ही बताया है, सिंगल सिंगल आप लोग को यूज करना है, आप लोग को कलर अच्छी हो जाएगा, लेकिन टेन लेवल लिफ्ट हो जाएंगे हेयर्स उसके बाद में। मैं आप लोग को बार बार बोल रहा हूँ कि प्री लाइट से आप लोग को टेन लेवल लिफ्ट कर लेना उसके बाद में, और दो बार प्री लाइट यूज करना है, एक ही बार में प्री लाइट यूज करके टेन लेवल लिफ्ट करने की कोशिश मत करना, हेयर ड्राई और डैमेज हो जाएंगे। अब आते हैं हम यहाँ पे शॉर्सकॉफ पे। तो शॉर्सकॉफ पे आप यूज कर सकते हो ट्वेल्व डैश टू। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे स्ट्रोक लगता है, यहाँ पे पॉइंट्स लगता है, यहाँ पे लगता है डैश, यहाँ देख सकते हो डैश। तो ट्वेल्व डैश टू और यहाँ पर है nine comma five dash one. तो आप लोग ये दोनों कलर अलग अलग कलर, या तो ये या तो ये, दोनों में से कोई भी एक यूज करके अच्छा सा Ash colour पा सकते हो। तो पूरा क्लियर हो गया आप लोगों का डिटेल में, समझ में आ गया। दो बार प्रीलाइटनिंग करना है, एक बार एट टू नाइन लेवल तक लिफ्ट करना है, हेयर्स को चेक करना है, ट्वेंटी वॉल्यूम से यूज करना है या थर्टी वॉल्यूम से, ये जब कंफर्म हो जाए लोग उसी डेवलपर को वॉल्यूम यूज करना है। देन उसके बाद में फिर गुड बाय येलो से, पर्पल शैम्पू से उसे वॉश करना है, ताकि जो उसका येलो टोन वाला अंडर कोट है वो कट हो जाए, ताकि हम जो भी हमारा कलर करे वो अच्छी तरीके से आए। तो यहाँ पर फिर से आप लोग को ब्लॉन्ड करना है ट्वेंटी वॉल्यूम प्लस शैम्पू, ताकि हमारा टेन लेवल तक अच्छी तरीके से लिफ्ट हो जाए।
और जो गुड बाय येलो से जो थोड़ा बहुत पर्पल आया होगा वो भी अच्छे तरीके से कट हो जाए हमारे बालों से। देन उसके बाद में डिजायर शेड आप लोग को कौन सा चाहिए, Ash colour चाहिए, चॉकलेट कलर चाहिए या फिर जो भी कॉपर कलर चाहिए, आप लोग कोई भी कलर डिजायर शेड जो भी क्लाइंट को चाहिए वो आप लोग 20 वॉल्यूम में डिपॉजिट कर सकते हो। तो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पूरा डिटेल में समझ में आया होगा। काफी अच्छी तरीके से मैंने आप लोग को व्हाइट बोर्ड पर पूरा डिटेल में ट्यूब्स के नाम भी बता दिया और किस तरह से अंडर कोट का अचीव करना है वो भी बता दिया और कितना अचीव करना है वो भी आप लोग को बता दिया। ग्लोबल कलर हो, Ash colour हो, चाहे कोई भी कलर हो, अंडर कोट के बिना आप लोग कोई भी कलर अचीव नहीं कर पाओगे, जैसे कि मैंने आप लोग को वीडियो में बता दिया। तो दोस्तों इसी तरह आप लोग अपना प्यार बनाए रखना, नए वीडियो के साथ नए कलर के साथ मिलेंगे। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए, यहाँ तक पहुंच गए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर आप लोग अभी तक मेरे Instagram आईडी पे फॉलो नहीं किए तो Instagram आईडी पे भी फॉलो कर लेना, वहां पर भी काफी ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो आते रहते हैं। तो दोस्तों आप लोग को ये वीडियो काफी डिटेल में पता चल गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह गया तो Instagram पर मुझे मैसेज करना, वहां पर मैं आप लोग का बहुत जल्द ही रिप्लाई करूंगा, क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा मैं एक्टिव रहता हूँ। तो जो भी स्क्रीन पर वीडियो आ रहे हैं वीडियो देखिए, अपना नॉलेज बढ़ाइए। इसी तरह आप लोग अपना प्यार बनाए रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.